हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे SCERT के द्वारा शुरू किए गए रीडिंग अभियान के तहत हिंदी की worksheet नंबर 15, जो कि class3 के लिए है, और इस worksheet की डेट है बच्चों 3 फरवरी 2022 और इसका विषय यानी कि थीम है मेरा परिवार। तो बच्चों, आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए इस worksheet को हम शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे। बच्चों, हम सभी को अपने जन्मदिन पर मित्रों को बुलाना और उनके साथ मिलकर अपना जन्मदिन मनाना बहुत अच्छा लगता है। मित्र का मतलब क्या होता है बच्चों? फ्रेंड्स, ठीक है। ऐसे ही एक बार एक लोमड़ी ने अपने पक्षी मित्र यानी कि सारस को अपने जन्मदिन पर बुलाया, यानी कि लोमड़ी का जन्मदिन है और वो उसको सारस के साथ मनाना चाहती है। तो आइए नीचे दी गई कहानी को पढ़कर पता करते हैं कि जन्मदिन पर दोनों ने क्या-क्या किया। तो बच्चों देखो, ये है सारस और ये है लोमड़ी। एक लोमड़ी थी, बहुत ही चालाक और खाने की लालची थी। एक दिन उसने अपने पक्षी मित्र सारस को अपने जन्मदिन पर बुलाया। सारस उसके लिए उपहार में मछलियाँ लेकर आया और दोनों ने खूब नाच गाना किया और मिलकर इन मछलियों को खाया, ठीक है। अब देखो, नाच गाना तो इन्होंने कर लिया, इसके बाद क्या हुआ? अब दोनों को बहुत भूख लगी थी। लोमड़ी तुरंत खीर से भरी थाली ले आई। सारस अपनी चोंच से थाली की खीर नहीं खा पा रहा था और लोमड़ी ने अपनी जीभ से फटाफट खीर चट कर दी। बेचारे सारस को भी, अ, भूख वापस लौट, अ, देखो सारस के साथ क्या हुआ कि क्योंकि वो प्लेट में खीर रखी हुई थी और प्लेट में खीर ऐसे फैली हुई होती है, तो और सारस की देखो चोंच कितनी लंबी है, तो वो अपनी इस चोंच से इस खीर को नहीं खा पा रहा था। जबकि ये लोमड़ी क्या है कि इसकी चोंच तो नहीं होती है, इसके पास तो मुंह होता है, तो अपनी जीभ से इसने सारी खीर को जल्दी से, अ, खा लिया और इसने अपना पेट भर लिया। तो इस वजह से जो सारस था उसका, उसकी भूख तो नहीं मिटी, तो उसको भूखे पेट ही अपने घर वापस लौटना पड़ा। लेकिन तभी उसने क्या किया, उसने मन ही मन लोमड़ी को सबक सिखाने की ठान ली। देखो, लोमड़ी तो सारस की बहुत अच्छी दोस्त थी, लेकिन लालच के कारण उसने ऐसा किया कि सारस को बिल्कुल भी खीर खाने को नहीं मिली और सारी खीर लोमड़ी ने खा ली। अब इससे सारस को गुस्सा आया और उसने सोचा कि क्यों ना मैं भी लोमड़ी को सबक सिखाऊं।
अब कुछ दिनों बाद सारस ने अपने जन्मदिन पर लोमड़ी को बुलाने की सोची। लोमड़ी ने सारस को उपहार दिया और नाच गाकर दोनों ने बहुत आनंद किया। उसके बाद सारस सुराही में मीठा मीठा संतरे का जूस ले आया। सुराही बच्चों मटके की तरह होता है जिसका मुंह काफ़ी पतला होता है, जैसे कि यहाँ पे है, ठीक है। अब ऐसा उसने क्यों किया देखते हैं। सारस ने अपनी नुकीली चोंच से भर पेट जूस पी लिया, लेकिन लोमड़ी को भूखे पेट ही जाना पड़ा। अब देखो ये जो सुराही है, क्योंकि इसका मुंह बहुत पतला होता है तो सारस ने अपनी चोंच डालकर तो सारा जूस पी लिया, लेकिन ये जो लोमड़ी है वो इस सुराही के अंदर अपना मुंह नहीं डाल पा रही थी, क्योंकि इसका मुंह बहुत छोटा होता है, पतला होता है, और इस कारण से लोमड़ी को भूखे पेट ही घर वापस लौटना पड़ा। इस तरीके से सारस ने लोमड़ी से अपना बदला लिया और उसे सबक सिखाया। बच्चों, आपको कहानी पढ़कर आनंद आया ना? चलिए अब इस कहानी का एक शीर्षक सोचकर लिखिए। अब आपको क्या करना है, इस कहानी का एक टॉपिक सोचना है और उस टॉपिक को यहाँ पे लिखना है। और दूसरा प्रश्न है कि बच्चों, आप अपने दोस्त के जन्मदिन पर उसे क्या उपहार देना चाहेंगे? उपहार का नाम लिखकर चित्र बनाइए। तो बच्चों, हो सकता है कि आप अपने फ्रेंड्स को कोई खिलौना देना चाहें, या आप कलर्स देना चाहें, या आप कोई बुक देना चाहें, या कोई भी चीज़ जो आप देना चाहते हैं उसका नाम लिखेंगे और उसका चित्र भी बना देंगे, ठीक है। इस कहानी का एक शीर्षक मैं आपको सुझा रही हूँ, इसके अलावा कोई और आप शीर्षक लिखना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों, इसका एक शीर्षक तो आप लिख सकते हैं लोमड़ी और सारस, ठीक है, या फिर सारस का सबक या सारस का बदला, ठीक है। तो इस तरीके से आप कुछ भी इसका शीर्षक लिख सकते हैं। चलो अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, आओ बातचीत करें। तो बच्चों, यहाँ पे हम एक चित्र दिखा रखा है। इस चित्र को हमें ध्यान से देखना है और अनुमान लगाना है कि ये दोनों बच्चे आपस में क्या बात कर रहे हैं। इनकी बातचीत को हमें ज़ोर ज़ोर से बोलना है और फिर अपनी कॉपी में लिखना है, ठीक है। तो चलिए इसका उत्तर पहले हम लिख लेते हैं। तो बच्चों, इस चित्र में ये लड़का बोलता है कि क्या तुम मेरे साथ बॉक्सिंग करोगे? तो ये रिप्लाई करता है हाँ ज़रूर। तो इनकी इस बातचीत को आप अपनी कॉपी में लिखेंगे, ठीक है। बच्चों, अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों से बातचीत कर बताइए कि ज़रूरी नहीं है कि भेंट या उपहार में कोई बहुमूल्य चीज़ ही दी जाए। हम उपहार के रूप में यानी गिफ्ट के रूप में पौधा भी दे सकते हैं या अपने हाथों से बना कोई सामान भी अपने फ्रेंड्स को, अपने टीचर्स को या किसी को भी दे सकते हैं, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी हिंदी की worksheet एंड आई होप आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.